हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका के अंतर्गत विषय हिंदी लेके आए हैं, जो कक्षा -7वीं का है। और इस पुस्तक को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा सत्र 2022-23 के लिए बनाया गया है। और इसी एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका से आपकी वार्षिक परीक्षा में प्रश्नों के उत्तर पूछे जाएंगे। आज हम आपके लिए पाठ 1 मेरी भावना लेके आए हैं। ये एक कविता है और इस कविता को जुगल किशोर युगवीर ने लिखा है। तो बच्चों, आप क्या करें, आपकी पुस्तक से इस कविता का अध्ययन कीजिए। अध्ययन करने के बाद जो यहाँ पे प्रश्न उत्तर दिए उनके प्रश्नों के उत्तर आपको लिखना है। मेरी भावना कविता में जो क्या बताया गया है, अहंकार का भाव न रखूँ, नहीं किसी पर क्रोध करूँ, देख दूसरों को की बढ़ती को कभी ना ईर्ष्या भाव धरूँ, रहे भाव मेरी ऐसी मेरी सरल सत्य व्यवहार करूँ, मेरे जहाँ तक इस जीवन में औरों का उपकार करूँ, मैत्री भाव जगत में मेरा सब जीव जीवों से नित्य रहे, दिन दुखी जीवों पर मेरे ओर से करुणा स्रोत बहे। तो ये कविताएं आपकी दी गई हैं, इस कविता का आपको अध्ययन करना है। उसके आधार पर जो आपकी इस पुस्तक में इस एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका का पार्ट 1 है, उसके अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के उत्तर देना है। चलिए हम अति लघु उत्तरीय प्रश्न देखते हैं। <clears throat> प्रश्न, प्रश्न क्रमांक 1 क्या कह रहा है, मेरी भावना कविता में कवि के अनुसार किसकी सेवा करनी चाहिए? तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, मेरी भावना कविता में कवि के अनुसार गुणवा-, गुणवान व्यक्तियों की सेवा करनी चाहिए। किसकी सेवा करना चाहिए इस कविता के आधार पे? तो गुणवान व्यक्तियों की सेवा करनी चाहिए। इस प्रकार प्रश्न 1 का उत्तर कंप्लीट होता है। प्रश्न नंबर 2 देखिए, अप्रिय कटु कठोर शब्द नहीं कोई मुख में से कहा करे, उक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो ये जो पंक्ति दी गई है इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है आपको ये बताना है। तो इस पंक्ति में आपको उक्त पंक्ति यानी इस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है। कौन सा अलंकार है? अनुप्रास अलंकार है। तो इस प्रकार आपका क्वेश्चन नंबर 2 कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 3। प्रश्न नंबर 3 क्या कह रहा है, मेरी भावना कविता के भावार्थ में कवि इस जीवन में कौन सा कार्य करना चाहता है? प्रश्न क्या है, मेरी भावना कविता के भावार्थ में कवि इस जीवन में कौन सा कार्य करना चाहता है। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। मेरी भावना कविता के भावार्थ में कवि इस जीवन में औरों का निस्वार्थ भाव से उपकार करना चाहते हैं, अर्थात दूसरों की भलाई करना चाहते हैं। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर 3 कंप्लीट होता है। इसके बाद लघुत्तरीय प्रश्न आते हैं, प्रश्न नंबर 4। प्रश्न नंबर 4 क्या कह रहा है, मेरी भावना, मेरी भावना पाठ का आपके जीवन पर क्या प्रभाव होगा, अपने शब्दों में लिखिए।
चलिए इसका उत्तर, मेरी भावना पाठ का हमारे जीवन में सीख मिलती है कि हमें सरलता, सत्यता, मित्रवत व्यवहार, समानता का भाव, गुणीजनों की सेवा करना आदि गुणों का विकास होता है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर चार का उत्तर कंप्लीट होता है। इसके बाद आपका प्रश्न नंबर पाँच आता है। प्रश्न नंबर पाँच में क्या कह रहा है? मैत्री भाव जगत में मेरा सब जीवों से नित्य रहे, उक्त पंक्ति का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए। चलिए इसका उत्तर क्या होगा? इस पंक्ति के माध्यम से कवि कहना चाहता है कि इस संसार से मेरा मित्रतापूर्ण व्यवहार रहे, मित्र भाव जगत में मेरा, यानी मेरा क्या कह रहा है इसमें, मेरा मित्रतापूर्ण व्यवहार रहे एवं सभी जीवों से मैं हमेशा जुड़ा रहूँ, सब जीवों से नित्य रहे। तो इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर पाँच में जो पंक्ति दी गई थी उसका भावार्थ हमने यहाँ आपको बताया। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर पाँच यहाँ कंप्लीट होता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः में क्या कहा है, चलिए पढ़िए उसे। मेरी भावना कविता में कवि ने किन किन पर साम्य भाव रखने की बात कही है? तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। इस कविता में कवि ने दुष्ट, निर्दयी व गलत रास्ते पर चलने वाले इत्यादि के प्रति साम्य भाव रखने की बात कही है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर छः यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सात। और कैसा प्रश्न है प्रश्न नंबर सात? दीर्घोत्तरी प्रश्न है। तो इसका उत्तर देखते हैं हम। प्रश्न नंबर सात क्या कह रहा है, सबसे पहले प्रश्न पढ़ेंगे। मेरी भावना कविता का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए। मेरी कविता, ओ सॉरी, मेरी भावना कविता का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए। तो उसका उत्तर देखिए। मेरी भावना कविता में कवि ईश्वर से अपने लिए अप, अच्छी भावनाओं की कामना करता है। कवि प्रतिकूल अथवा अनुकूल दोनों परिस्थितियों में धैर्य रखने की शक्ति की प्राप्ति के लिए ईश्वर से प्रार्थना करता है। इस कविता के अनुसार हमें जीवों के प्रति मित्रता व दया की भावना रखनी चाहिए। इस प्रकार बच्चों आपका प्रश्न नंबर सात का उत्तर यहाँ पे कंप्लीट होता है। चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं। नेक्स्ट मूल्यांकन है आपको, मूल्यांकन एक, उसके अति लघुत्तरीय प्रश्न करेंगे। तो इसका अति लघुत्तरीय प्रश्न नंबर आठ है, मेरी भावना कविता में कवि किससे दूर होना चाहता है? चलिए इसका उत्तर देखेंगे। मेरी भावना कविता में कवि लोभ, लालच, मोह, कड़वे तथा कठोर शब्दों से दूर होना चाहता है। इस प्रकार प्रश्न नंबर आठ का उत्तर यहाँ पे आपका कंप्लीट होता है। अब देखते हैं लघुत्तरीय प्रश्न। लघुत्तरीय प्रश्न कौन सा आएगा? प्रश्न नंबर नौ। चलिए प्रश्न नंबर नौ में क्या कहा है?
मेरी भावना ऐसी, सॉरी, रहे भावना ऐसी मेरी, सरल सत्य व्यवहार करूँ, उक्त पंक्ति का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए। इसका उत्तर देखिए, उक्त पंक्ति का भावार्थ है कि हे प्रभु, मैं चाहता हूँ कि मेरी भावना ऐसी हो कि मैं सबके प्रति सरलता व सत्यता का व्यवहार करूँ और सभी का परोपकार करूँ। इस प्रकार प्रश्न नंबर नौ का उत्तर कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट अगला प्रश्न आता है प्रश्न नंबर दस। कैसा प्रश्न है? दीर्घ उत्तरी प्रश्न है। क्या कह रहा है इसमें? सत्य और परोपकार की भावनाओं से संबंधित कोई कहानी अपने शब्दों में लिखिए। देखिए बच्चों, यहाँ पे आपको सत्य और परोपकार की भावना से संबंधित कोई भी कहानी अपने शब्दों में आप यहाँ पे लिख सकते हैं। देखिए, हमने यहाँ पे सत्य और परोपकार पे कहानी बना के बताए हैं या लिख के बताए हैं। एक गांव में हरिश्चंद्र नाम का एक व्यक्ति रहता था। वह हमेशा सत्य बोलता था एवं दूसरे जीवों पर उपकार करता था। एक बार दूसरे गांव के व्यक्ति ने उसकी सत्य और परोपकार उपकार की परीक्षा ली, परोपकार की परीक्षा ली लेना चाहिए। उस व्यक्ति ने उसे कुछ लालच देकर झूठ बोलने को कहा, लेकिन हरिश्चंद्र अपनी सच्चाई से नहीं हटा और उसने लालच को स्वीकार नहीं किया। इस प्रकार से आप यहाँ पे एक कहानी बना के लिख सकते हैं। इस प्रकार आपका दीर्घोत्तरी प्रश्न नंबर दस कंप्लीट होता है और इस प्रश्न के साथ आपका मूल्यांकन एक और पार्ट एक मेरी भावना कंप्लीट होता है। यदि बच्चों आपको इस पार्ट के प्रश्न उत्तर समझ आए हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।